जय हिंद, जय भारत दोस्तों, FoJi LaxmanSingh Physical Academy YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं भवानी सिंह। तो आज आपको एक और सेंटर की रिलेशन भर्ती आ चुकी है, उसके बारे में सारी जानकारी मिलेगी इस वीडियो में। तो वीडियो आप अंत तक देखना, तभी आपको सभी चीज़ें समझ में आएगी। और इस सेंटर में बहुत अच्छी वैकेंसी आती है और कौन कौन से स्टेट के लिए स्टेट वाइज वैकेंसी है वो आपको पूरा शेड्यूल देखने को मिलेगा। और म्यूजिशियन के लिए ओपन वैकेंसी है और स्पोर्ट्समैन के लिए भी ओपन वैकेंसी है। और म्यूजिशियन की कितनी वैकेंसी इस सेंटर में वो भी हम आपको इस बताएंगे। और ट्रेडमैन की भी वैकेंसी बता रखी है कि कितनी वैकेंसी है, वो भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो आप अंत तक देखना, तभी सारी बातें आपको समझ में आएगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर किया करो और शेयर ज़रूर किया करो अपने दोस्तों के साथ। और आप हमारे यूट्यूब चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करो, पास वाले बेल आइकन को प्रेस करो, जिससे हमारे यूट्यूब चैनल पे कोई भी वीडियो अपलोड होगा आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो देखो, ये भर्ती है JAT Regiment Center Bareilly की। बरेली में इस सेंटर का, बरेली में इस ये सेंटर है। तो आपको सारी डिटेल हम देंगे इस वीडियो में, वीडियो आप देखें अच्छे से। तो आप देख सकते हो, recruitment rally soldier general duty, soldier GD, soldier tradesman, soldier tradesman musician और soldier clerk and sportsman open. फिर भर्ती है 4 अक्टूबर से 16 अक्टूबर 2020-21 के बीच ये भर्ती चलेगी। 4 अक्टूबर से 18 अक्टूबर 2021 के बीच इस भर्ती का प्रोसेस चलेगा। फिर आप देख सकते हो यहाँ पे JAT Regiment Center Bareilly JRC। तो फिर आप शेड्यूल देखो इस भर्ती का। 4 अक्टूबर से ये भर्ती स्टार्ट होने वाली है। तो 4 अक्टूबर को सोल्जर जीडी, 4 अक्टूबर को सोल्जर जीडी में UK, Uttarakhand and any other state, जैसे कि यूपी, राजस्थान, हरियाणा और भी जो स्टेट है। Sportsman will be open category selection during during sportsman trial. आपका स्पोर्ट्समैन का ट्रायल होगा 4 अक्टूबर को, ठीक है। फिर आप देखो 5 अक्टूबर को आपको भर्ती आती है, 5 अक्टूबर की सोल्जर जीडी की, 5 अक्टूबर सोल्जर जीडी। तो सोल्जर जीडी में ये 5 अक्टूबर को है, यूपी के स्टेट डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट है, यूपी के जितने भी ज़िले हैं इसमें दे रखे हैं, इनकी भर्ती है इस दिन। क्यों काफ़ी ज़िले हैं, मैं यहाँ पे आपको बता नहीं सकता, पढ़ के वीडियो लंबा हो जाएगा। तो इस दिन यूपी के ज़िलों की भर्ती है। फिर आपके 6 तारीख को भी यूपी के और ज़िले हैं बचे हुए, उनकी 6 तारीख को है। तो ये हो गया। फिर आपकी 7 तारीख को है सात तारीख को भी सोल्जर जीडी की है और यूपी के, यूपी स्टेट की है और यूपी स्टेट में और भी ज़िले बचे हुए हैं उन ज़िलों की सात तारीख को है। फिर आठ तारीख को आपकी भर्ती आ जाती है सोल्जर जीडी हरियाणा की। हरियाणा के जितने भी ज़िले हैं इनकी भर्ती आपके आठ अक्टूबर को है। फिर नौ अक्टूबर को हरियाणा के और ज़िले बच जाते हैं उनकी भर्ती नौ अक्टूबर को है। फिर राजस्थान ग्यारह अक्टूबर को है राजस्थान की। राजस्थान के इस कॉलम में ज़िले दे रखे हैं, इन ज़िलों को रिपोर्टिंग करनी है आपके ग्यारह तारीख को। फिर बारह तारीख को है और तो और भी राजस्थान के ज़िले बचे हुए हैं उनकी बारह तारीख को है। इसमें दे रखा है उन उन ज़िलों की बारह तारीख को है और पहले ग्यारह को बाकी जो ज़िले थे उनकी है। तो ये हो गई भर्ती। और भी अब तेरह तारीख को शेड्यूल है वो आप देखो अच्छे से। फिर तेरह तारीख को आप यहाँ पे देख सकते हो, इसमें इतना साफ नहीं दिख रहा है। तेरह तारीख को आप देख सकते हो, तेरह तारीख को सोल्जर ट्रेडमैन के लिए ऑल स्टेट, सोल्जर ट्रेडमैन की ऑल स्टेट। फिर सोलह तारीख को है सोल्जर क्लर्क के लिए ऑल स्टेट और इसमें only for Jat regiment centre के बंदे भर्ती देख सकते हैं, जिनके पास JAT Regiment Center का रिलेशन है वो सोलह तारीख को सोल्जर क्लर्क की भर्ती देख सकते हैं। फिर आपको अट्ठारह की आ जाती है म्यूजिशियन की, म्यूजिशियन की है ट्रेड म्यूजिशियन की ओपन है यहाँ पे। फिर आपका तीस जनवरी को कॉमन एंट्रेंस एग्जाम होगा। तीस जनवरी को जो बंदे रनिंग और मेडिकल और डॉक्यूमेंट में सब चीज़ में क्लियर होंगे उनकी कॉमन एंट्रेंस एग्जाम होगा तीस जून, तीस जून को। फिर अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको कौन से गेट पे रिपोर्टिंग करनी है, तो जाट गेट है दे JAT Regiment Center में सुबह चार बजे आपको रिपोर्टिंग करनी है। और भी इसमें दे रखा है डॉक्यूमेंट वगैरह का, वो आप अच्छे से देख लेना क्योंकि वीडियो वैसे भी काफ़ी लंबा हो चुका है। फिर यहाँ पे एज कट ऑफ दे रखी है, एज कट ऑफ का आपको पता ही है। फिर यहाँ पे वैकेंसी बता रखी है ट्रेडमैन की, वो मैं आपको बता देता हूँ। सोल्जर ट्रेडमैन टेंथ पास में सेफ की है चार, सपोर्टिंग स्टाफ की है एक, टेलर की है दो और डेकोरेटर की है एक और ड्रेसर की है तीन और आपके वाशरमैन की है चार। फिर सोल्जर ट्रेडमैन एट्थ पास में हाउस कीपर की है दो वैकेंसी और म्यूजिशियन की इसमें ओपन है, वो बता नहीं रखी है, वो जितनी भी वैकेंसी होगी वो हम आपको बता देंगे। और भी कोई सेंटर की अपडेट आएगी हमारे पास तो हम आपको वीडियो के द्वारा ज़रूर बताएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।